नमस्ते साथियों, मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. RPSC first grade और आरपीएससी सेकंड ग्रेड हिंदी विषय से जो भी विद्यार्थी कर रहे हैं उनका मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मैं फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की पूरी तैयारी आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से करवा रही हूँ। उसी श्रृंखला में हिंदी साहित्य का इतिहास इस चैनल पे ऑलरेडी चल रहा है, जिसके बारह भाग हो चुके हैं, जिसमें हम आदिकाल पढ़ चुके हैं और भक्ति काल में हम प्रवेश कर चुके हैं और आज भक्ति काल का एक वीडियो मैं पोस्ट कर चुकी हूँ। और इसी के साथ साथ हमने किताबों को भी साथ में लिया है, जो हमारी कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह की जो पुस्तकें हैं उनके शॉर्ट नोट्स कैसे बनाए जाते हैं, किस तरीके से आप बना सकते हैं, ये मैं आपको यहाँ बनाना सिखा रही हूँ। और उसी श्रृंखला में दो पार्ट हमारे हो चुके हैं, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और आज हम कक्षा बारह की अंतरा पुस्तक का तीसरा पार्ट पढ़ेंगे और मैं आपको यहाँ पर शॉर्ट नोट्स बनाना बताऊंगी कि आप इन पाठों के शॉर्ट नोट्स कैसे बना सकते हैं। तो अब हमारा तीसरा अध्याय है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ये कक्षा बारह अंतरा पुस्तक का तीसरा भाग है, सॉरी तीसरा पाठ है। तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, सबसे पहले हम इनका जीवन परिचय पढ़ेंगे। जीवन परिचय क्या है इनके जीवन परिचय में? इनका जन्म सन 1911 में कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुआ है। एक जानकारी और दे देना चाहती हूँ मैं आपको, जो भी स्टूडेंट्स मेरे चैनल से जुड़े हैं उन्हें तो पता है ही कि टेलीग्राम पे मैंने मेरा एक चैनल बना रखा है। तो जो भी हिंदी साहित्य के इतिहास को मैं यहाँ पढ़ाती हूँ, उस वो वाले नोट्स पीडीएफ के तौर पर मैं टेलीग्राम पे भेजती हूँ, वहाँ से जाकर आप उनके नोट्स बना सकते हैं और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि रोज़ यहाँ पर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की हिंदी विषय से तैयारी करवाई जाती है। और अपनी तैयारी में ये जो नोट्स आप बना रहे हैं, चाहे हिंदी साहित्य के इतिहास के हो या फिर ये पाठों के, ये बहुत ही रामबाण साबित होंगे, क्योंकि मैंने खुद इसी तरीके से फर्स्ट ग्रेड में एक सीट ली थी और वही तरीका मैं आपको यहाँ बता रही हूँ जो मैंने किया था। आगे बढ़ते हैं। अज्ञेय का जन्म 1911 में हुआ और कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। अब आपको अपनी नोटबुक में क्या लिखना है, जैसा मैं बता रही हूँ, मैंने दो दिन पहले से ये बुक्स पढ़ाना शुरू किया और मैंने पहले वीडियो में ही कह दिया था कि आपको कॉपी पेन और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की अंतरा बुक यदि आपके पास है तो आपको अपने साथ लेके उसे बैठना है। और कॉपी पेन इसीलिए लेके बैठना है कि मैं यहाँ बताती जाऊँगी कि ये लाइन आपको लिखनी है, ठीक है।
पहली लाइन आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, हेडिंग डालिए आप अज्ञेय और फर्स्ट नंबर पे लिखिए कि इनका जन्म 1911 में उत्तर प्रदेश कुशीनगर में हुआ। बस जहाँ लिखना होगा वहाँ मैं बता दूंगी कि लिखिए, बाकी आप मेरे साथ पढ़िए। अगला है शिक्षा। पंजाब विश्वविद्यालय से मैट्रिक की परीक्षा, मद्रास के क्रिश्चियन कॉलेज से विज्ञान की पढ़ाई, लाहौर कॉलेज से बीएससी और अंग्रेजी विषय में एमए किया। क्या कार्य करते थे? ये अध्यापन का कार्य करते थे, यानी अज्ञेय क्या थे? टीचर थे। 1960 में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में भारतीय संस्कृति और साहित्य के अध्यापक रहे। जोधपुर विश्वविद्यालय में भाषा विज्ञान के निदेशक रहे। अब इन्होंने संपादन <clears throat> संपादन कार्य क्या क्या किया? 1936 में सैनिक पत्रिका, विशाल भारत, प्रतीक दिनमान, नव भारत टाइम्स का सफल संपादन किया। तो नंबर दो पॉइंट आपको ये लिखना है कि इन्होंने सैनिक पत्रिका, विशाल भारत, प्रतीक दिनमान, नव भारत टाइम्स का सफल संपादन किया। अगला है लेखन कार्य। अज्ञेय ने तार सप्तक, दूसरा, तीसरा, प्रत्येक सप्तक में इन्होंने सात सात कवियों की रचनाओं को शामिल किया। तीसरा पॉइंट ये लिखना है आपको आपकी कॉपी में। और चौथा पॉइंट लिखना है, जेल में इन्होंने चिंता और शेखर एक जीवनी को लिखा। यानी कहाँ लिखा चिंता और शेखर एक जीवनी को? जेल में लिखा। रचनाएं, जैसा कि हम सभी रचनाओं को हमारी कॉपी में लिख रहे हैं, तो ये रचनाओं से लेके और साहित्यिक विशेषताएं मैं हर वीडियो में बता रही हूँ कि आपको शॉर्ट नोट्स में ये लिखना ही है, क्योंकि ये बहुत ही मोस्ट और इम्पोर्टेंट है। ये रचनाएं अक्सर एग्ज़ाम में पूछी जाएंगी, आपके पाठ्य पुस्तकों की दृष्टि से भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है, और अगर हिंदी साहित्य के इतिहास की दृष्टि से आप देखेंगे तो और भी ज़्यादा उपयोगी है। और आपके हाथों से अगर आप लिखेंगे तो आपके दोनों भाग कवर होंगे, साहित्य का इतिहास भी और पाठ्य पुस्तकों के नोट्स भी। तो इनके काव्य कौन कौन से हैं? भग्नदूत, चिंता, बावरा अहेरी, हरी घास पर क्षण भर। नाटक है उत्तर प्रियदर्शी। कहानी आएगी वी पथगा, परंपरा, ये तेरे प्रतिरूप और जिज्ञासा। उपन्यास शेखर एक जीवनी, नदी के दीप, अपने अपने अजनबी। यात्रा वृत्तांत, अरे यायावर रहेगा याद, एक बूंद सहसा उछली। निबंध है त्रिशंकु, सब रंग आत्मनेपद। अब ये यहाँ से लेकर आपको साहित्यिक विशेषताओं तक पूरा अपनी शॉर्ट नोट्स की कॉपी में उतारना है।
उन्नीस सौ उन्यासी में कितनी नावों में कितनी बार कविता पर इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कब मिला? उन्नीस सौ उन्यासी में। किस पर मिला? कितनी नावों में कितनी बार पर? कौन सा पुरस्कार मिला? भारतीय ज्ञानपीठ। तीन तरीके से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कब मिला, किस पर मिला, कौन सा मिला। दूसरा, इनको साहित्य अकादमी भी मिला हुआ है और भारत भारती भी मिला हुआ है, ठीक है। अब हम साहित्यिक विशेषताएं देखेंगे। ये कॉपी में लिखनी है आपको। क्या है? जीवन को पूर्णता में जीने का आग्रह किया किसने? अज्ञेय ने। ये साहित्यिक विशेषताएं जो हैं ये अभी के 2018 के फर्स्ट ग्राम, फर्स्ट ग्रेड में देखने को मिली है। आप पेपर उठा के देखिएगा अगर बारीकी से तो आपको समझ आएगा, एक बारगी में नहीं आएगा, दो चार बार पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई में बहुत अंदर से पूछा गया और यहाँ से ही पूछा गया। दूसरा आता है, दूसरी विशेषता व्यष्टि और समष्टि में समन्वय, ये इनकी बहुत तगड़ी विशेषता है एक तरह से देखा जाए तो। तीसरा है दार्शनिकता और बौद्धिकता, और चौथा अज्ञेय के साहित्यिक विशेषताओं में आएगा लघु कविताओं का सौंदर्य, ठीक है। अब जिन बच्चों के पास मान लो ये बुक नहीं है, कक्षा बारह की अंतरा बहुत सारे बच्चों के पास है, किसी को मार्केट में नहीं मिली है, किताबों में भी कोर्स नहीं आया, मतलब स्कूल्स में भी किताबें नहीं आई, तो फिर मैंने ये किया कि एक बुक तो चल ही रही है, लेकिन जो अंतरा है जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान में चल रही है, जो अभी हमारे चल रही है, उस किताब को मैंने यहाँ पर इनकी फ़ोटो लेके और यहाँ पर पेस्ट कर दिया। इससे कि ये किताब जो आपके पास स्क्रीन पर आ रही है यहाँ, ये जो आप देख रहे हैं ये तो चल ही रही है, व्याख्या सहित बुक है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी हम साथ में पढ़ेंगे क्योंकि ये व्याख्याएं हैं लेकिन इसकी पूरी कविताएं और शब्दार्थ हमें इस बुक में नहीं मिलेंगे। इसीलिए जिसके पास अंतरा बुक नहीं है तो ये जो आपको यहाँ दिख रही है ये अंतरा बुक के ही पेज है जो अभी हमारे स्कूल्स में चल रही है, ठीक है। देखिए अब हम कविता पढ़ेंगे जो हमारे इसमें आई है, ठीक है ना। तो हमारी अज्ञेय ने दो कविताएं ली है अंतरा बुक में, कौन कौन सी? पहली तो है यह दीप अकेला, और दूसरी एक कविता और आएगी आगे, मैंने देखा एक बूंद। अब यह दीप अकेला क्या है, मैं एक बार के लिए आपको समझा देती हूँ कि यहाँ पर व्यष्टि और समष्टि, जैसा कि हमने अभी पढ़ा था कि व्यष्टि समष्टि का समन्वय अज्ञेय ने बहुत अच्छे से किया, तो ये जो कविता है ये व्यष्टि और समष्टि के समन्वय का ही उदाहरण है, ठीक है। तो आप ये लिख सकते हैं अपनी कॉपी में कि यह दीप अकेला कविता में व्यष्टि और समन्वय, व्यष्टि और समष्टि का समन्वय देखने को मिलता है। ये लाइन आप लिख लीजिए।
व्यष्टि कौन है? एक व्यक्ति। और समष्टि कौन है? समाज। व्यष्टि का अर्थ व्यक्ति से, समष्टि यानी समाज। यदि एक व्यक्ति जिसमें बहुत ही गुणवान है या गुण है, उसे अगर समाज में मिला दिया जाए तो हमारे समाज की प्रगति हो सकती है। कैसे? जिस प्रकार एक अकेले दीपक को, एक अकेले दीपक की रोशनी कितनी होती है? थोड़ी सी। लेकिन अगर अन्य दीपक की पंक्ति में उसको रख दिया जाए तो फिर प्रकाश कैसा होगा? बहुत ज़्यादा होगा। तो उसी प्रकार से एक गुणवान व्यक्ति को यदि समाज में मिला दिया जाए तो समाज की प्रगति होगी, राष्ट्र की प्रगति होगी, देश की प्रगति होगी। कैसे? जैसे एक दीपक को अगर अन्य दीपक की पंक्ति में मिला दे तो उजाला बढ़ जाएगा। सेम वैसे ही। तो व्यष्टि और समष्टि का समन्वय इन्होंने बताया है अज्ञेय ने, ठीक है। तो ये जो कविता है ये व्यष्टि और समष्टि समष्टि का समन्वय है। अब हम कविता पढ़ेंगे कि क्या दिया है इन्होंने इसमें। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा, पन डुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा। यह समिधा ऐसी हाग अटीला विरला सुलगाएगा। समिधा क्या होती है? हवन में देने वाली लकड़ी। यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित, यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यानी एक व्यक्ति गुणवान है जिसे हमें क्या करना है? समाज को समर्पित करना है। यह मधु है स्वयं काल की मोना का युग संचय, यह गौरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय, यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तकता निर्भय, यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुत है, इसको भी शक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। अगली लाइन है, यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा, यानी अपने छोटे होने पर भी। वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा, यानी जो इस पथ पर चल रहा है, जो संघर्ष कर रहा है, उसकी क्या पीड़ाएं हैं ये स्वयं उसी को पता है। कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुंधुआते कड़ुए तम में, यह सदा द्रवित चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र, उल्लंब बाहु यह चिर अखंड अपनापा। जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धा में, इसको भी पंक्ति को दे दो। ये अंतरा बुक में भक्ति लिखा है, लेकिन ये भक्ति नहीं है, ये क्या है? पंक्ति। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। देखिए, आप सोच रहे होंगे कि पद्य भाग है कि एक एक लाइन की व्याख्या तो व्याख्या एग्ज़ाम में नहीं आती है, व्याख्या आती है बारहवीं क्लास के बच्चों के एग्ज़ाम में, जो हम भी पढ़ चुके हैं और आपको पता है कि सप्रसंग व्याख्याएँ वहीं आती है। हमारे एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से क्या महत्वपूर्ण है, ये है कि परीक्षा में लाइन दी जाएगी, यह मधु है, वह यह मधु है स्वयं काल की मोना का युग संचय, यह गौरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत भय। यह पंक्तियाँ कक्षा बारह अंतरा की पाठ्य पुस्तक में रचित किस रचनाकार की है, ये पूछा जाएगा आपसे और आपको यहाँ बताना होगा अज्ञेय। समझ में आ रही होगी आपको बात। व्याख्याएँ हमारी परीक्षा में नहीं आती है, या तो ये पूछा जाएगा कि यह दीप अकेला, ये जो कविता है ये किससे ली गई है, ठीक है, या तो ये पूछा जाएगा, या फिर ये पूछा जाएगा कि यह पंक्ति किस कवि की है, है ना। और उसके बाद या फिर ऐसे शब्दार्थ पूछ लिए जाएंगे, व्याख्याएं नहीं पूछी जाती है। पाठ परिचय को ध्यान से पढ़ना चाहिए, जिसमें जीवन परिचय आएगा और पाठ का परिचय अलग होगा। भाई ये कविता क्या कहना चाहती है, इसका मूल भाव क्या निकल के आ रहा है, वही एग्जाम में पूछा जाता है, व्याख्या कभी नहीं पूछी जाती है, ठीक है ना। अब आगे देखिए, हम्म, अब देखो यहाँ पर, अब आपको एक चीज़ यहाँ और ध्यान रखनी है, ये भाषा शैली है, ये हमारे काम की नहीं, ठीक है। अब इनकी मृत्यु कब हुई, तो कॉपी में आपको लिखना है कि उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ सत्तासी में इनकी मृत्यु हुई है। उन्नीस सौ सत्तासी में इनकी मृत्यु हुई है, किसकी? अज्ञेय की मृत्यु हुई है, ठीक है। अगला है, अब आता है हमारी कविता का सार। क्या आता है? कविता का सार आता है। यह दीप अकेला में अज्ञेय जी ने दीपक को मनुष्य के प्रतीक के रूप में लिया है। किसके रूप में लिया है? मनुष्य के प्रतीक के रूप में लिया है। यानी यहाँ पर अज्ञेय जी ये कहते हैं कि यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यानी कविता का सार ये कहता है कि यहाँ पर यह दीप अकेला अज्ञेय जी ने दीपक को मनुष्य के प्रतीक के रूप में लिया है। यानी दीपक को क्या माना है? मनुष्य माना है, ठीक है। जिस प्रकार पंक्ति में शामिल हो जाने पर एक जगमगाते दीपक का सौंदर्य और महत्व बढ़ जाता है, उसी प्रकार एक व्यक्ति जो अपने आप में स्वतंत्र है, प्रेम और करुणा से भरा हुआ है, उसकी सार्थकता भी समाज के साथ जुड़कर रहने में है। समझ में आया? दीपक को मनुष्य के प्रतीक के रूप में लिया, जिस तरह से <clears throat> एक दीपक का सौंदर्य और महत्व अन्य दीपक, बहुत सारे दीपक में मिल जाने से होगा, उसी प्रकार एक व्यक्ति जो अपने आप में स्वतंत्र है, प्रेम और करुणा से भरा है, वह यदि समाज में मिल जाए तो क्या होगा? सार्थकता होगी। अज्ञेय जी व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता के साथ जोड़ने पर बल देते हैं। पहली लाइन आपने लिखी है कि यह दीप अकेला कविता में व्यष्टि और समष्टि का समन्वय बताया गया। दूसरी लाइन आप लिखेंगे कि अज्ञेय जी व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता के साथ जोड़ने पर बल देते हैं। किसमें? यह दीप अकेला कविता में। यह दूसरी लाइन आप लिख लीजिए। ताकि विश्व का कल्याण हो, इसी में दीप की सार्थकता और व्यक्ति की भी। अब है व्याख्या। यह दीप अकेला जो हम ऊपर पढ़ चुके हैं, इसको भी पंक्ति को दे दो। ऐसे लिख के यह दीप अकेला डॉट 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 पंक्ति को दे दो और आप लिखेंगे किसकी रचना है, अज्ञेय की, कौन सी कविता है, यह दीप अकेला। इससे क्या होगा, एग्जाम में आपको याद आ जाए। अब देखिए, इसमें अज्ञेय जी दीपक के माध्यम से मनुष्य की बात करते हैं। दीपक को किसका प्रतीक बताया? व्यक्ति का। ये लाइन आप लिख लेना कि दीपक को व्यक्ति का प्रतीक बताया गया है। कवि कहते हैं कि यह जो दीपक है वह स्नेह, प्यार और अपनेपन से भरा है, लेकिन क्या है, अकेला है। यह जो मनुष्य है इसमें गर्व, घमंड, अनेक शक्तियां भरी है, जिससे क्या करता है, इठलाता और इतराता है। इसीलिए अनेक शक्तियां होते हुए भी यह क्या है, अकेला है। हमें इसे समाज में शामिल कर देना चाहिए ताकि इसकी शक्ति से राष्ट्र का क्या हो, कल्याण हो सके। ठीक है, यह वो व्यक्ति है जो देश कल्याण के गीत गाता है। यदि इसे समाज में शामिल नहीं किया गया तो फिर ऐसे मधुर गीत कौन गाएगा, यानी जोश के, उत्साह के, क्रांति के गीत कौन गाएगा। यह वो गोताखोर है जो भावनाएं रूपी समुद्र की अतल गहराई में जाकर सुंदर रचनाएं रूपी मोती खोज कर लाता है। किस तरीके से हमने पढ़ा, हमने एक लाइन पढ़ी थी इसमें यहाँ पर कि पन डुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा, ये जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा। जिस प्रकार से एक गोताखोर, पनडुब्बा यानी गोताखोर, समुद्र में जाकर और मोती ढूंढ कर लाता है, वही लाता है, और तो किसी के बस की बात है नहीं। उसी प्रकार ये व्यक्ति भावनाएं रूपी समुद्र की अतुल गहराई में जाकर सुंदर रचनाएं रूपी मोती खोज कर लाता है। फिर उन्हें कौन खोज कर लाएगा?
आगे हमने देखा था, यह समिधा ऐसी हाग अटीला बिरला सुलगाएगा, यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित, यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यानी यह वह यज्ञ की हवन सामग्री है, यह समिधा, समिधा यानी हवन सामग्री, ऐसी हाग अटीला बिरला सुलगाएगा, यानी ऐसी प्रज्वलित प्रज्वलित अग्नि कोई विरला ही, कोई हठीला ही, विरला हठीला यानी बहुतों में से कोई एक ही होगा जो सुलगा पाएगा, क्योंकि यह क्या है, अद्वितीय है। अद्वितीय यानी इसके जैसा और कोई दूसरा नहीं है। और यह मेरा है, मेरा का मतलब स्व का भाव है, यानी यह दीपक यानी मनुष्य अकेला है पर प्रेम और प्यार से भरा हुआ है, साथ में अपनी शक्तियों पर इठलाता और इतराता है। इसे हमें इसे जन समूह में शामिल कर लेना चाहिए, इसी में इसकी दे इसकी और देश की भलाई है। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। अब विशेष क्या है कि मनुष्य की व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता में शामिल करने का संदेश दिया है। ये लाइन मैं आपको लिखवा चुकी हूँ, और अगर आपको सलीके से वहाँ नहीं लिख पाए हो तो आप यहाँ से लेके यहाँ तक इसे लिख लीजिए। लिख लिया हो तो अच्छी बात है, नहीं तो ये लिखिए कि मनुष्य की व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता में शामिल करने का संदेश दिया है यह दीप अकेला कविता के माध्यम से अज्ञेय जी ने। काव्य सौंदर्य कक्षा बारह के बच्चों के काम का है, ये हमारे किसी काम का नहीं है। अगला आता है, अगला एक पैराग्राफ है, ये पैराग्राफ लिखिए आप। यह सदा द्रवित डॉट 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 श्रद्धा में इसको भी पंक्ति को दे दो। किसकी कविता है, लिखना है अज्ञेय की, है ना, अज्ञेय की है। कौन सी है, दे दीप अकेला। अब इसका भावार्थ क्या है, ये भाव, ये भाव सौंदर्य लिखा है लेकिन ये व्याख्या है। ये भाव सौंदर्य यहाँ क्यों दिया है, क्योंकि बारहवीं के बच्चे जो हैं वो इस प्रकार से लिखेंगे, पर ये व्याख्या है जो हम कर रहे हैं। कवि दीपक को प्रतीक बनाकर मनुष्य के गुणों का वर्णन करता है, जो सदा दयालु, जागरूक, सबके प्रति प्रेम भाव से युक्त रहता है। इसी प्रकार से कवि भी समस्त कष्ट स्वयं सहन कर सबको अपनाने के लिए तैयार रहता है। तो ये हमने ये दीप अकेला में मेन मेन जो व्याख्या है, जो इम्पोर्टेंट व्याख्या है वही देखिए, और हमारे इतने ही काम का है। ठीक है, अब हम इसके शब्दार्थ देखेंगे। ये शब्दार्थ लिए मैंने आपके बारहवीं की पुस्तक से, कक्षा बारह की अंतरा से।
यह दीप अकेला कविता। कृति का मतलब होता है भाग्यवान या कुशल। वैसे तो कृति का मतलब रचना भी होती है किसी की, है ना, किसी के द्वारा किया गया कार्य, पर इस पाठ के अनुसार कृति का मतलब किससे लिया गया है? भाग्यवान कुशल का। देखिए, हर शब्द का अपनी अपनी पंक्ति के अनुसार अपना अपना अलग अर्थ होता है, ठीक है। पनडुब्बा गोताखोर, एक जल पक्षी जो पानी में डूब डूब कर मछलियां पकड़ता हो, उसे भी कहते हैं। एक ही शब्द के अनेक अर्थ होते हैं, हम हिंदी में पढ़ते भी हैं अनेकार्थक शब्द। समिधा यानी यज्ञ की सामग्री, बिरला यानी बहुतों में एक, यानी बहुत लाखों में से एक। विसर्जित त्यागा हुआ, जिसे त्याग दिया गया हो। गौरस यानी दूध और दही, देखो दोनों मतलब होते हैं इसके, दूध भी कहते हैं दही भी। निर्भय भय रहित या निडर। प्रकृत प्रकृति से उत्पन्न, प्रकृति के अनुरूप या फिर स्वाभाविक। स्वयंभू ब्रह्मा को भी कहते हैं और स्वयं से पैदा हुआ, और हमने हिंदी साहित्य के इतिहास में स्वयंभू को पढ़ा है, पौम चरिउ उसकी रचना है, हमने देखी थी। अयुत है दस हजार की संख्या भी कहते हैं, असंबद्ध भी इसका मतलब है और पृथक, ये इम्पोर्टेंट है। दस हजार की संख्या क्या मतलब है? अयुत है। अब देखिए, अब आगे ये कविता हमारी पूरी हो गई, ठीक है। अब हम आगे पढ़ेंगे अगली कविता जो अज्ञेय की है। दो कविताएं ली थी, एक हमने पढ़ ली है दीप अकेला। अब पाठ संख्या तीन में अज्ञेय की दूसरी कविता है ये, दूसरे नंबर की, ये भी अज्ञेय जी की ही है, ठीक है। मैंने देखा एक बूंद, ये बूंद, ये कक्षा बारह की अंतरा पुस्तक का ही यहाँ पर मैंने फोटो ली है, वहीं का पृष्ठ है। मैंने देखा एक बूंद सहसा उछली सागर के झाग से, रंग गई क्षण भर ढलते सूरज की आग से। कैसे? सागर में से एक बूंद निकली, ठीक है, और सूरज का प्रकाश पड़ा। अब सूरज के प्रकाश की लालिमा कैसी होती है? एकदम पीली, सोने के रंग जैसी लाल लाल होती है। जैसे ही बूंद उछली और सूरज के प्रकाश से मिली और उसमें चमक पैदा हो गई, है ना, ढलते सूरज की आग से। मुझको दिख गया सोने विराट के सम्मुख, हर आलोक छुआ अपनापन है उन्मोचन नश्वरता के दाग से। जिस वक्त वो बूंद सागर में से उछल के और बाहर रेत पर गिरी। तो जा निकलने से लेकर और गिरी कितना एक क्षण भी नहीं लगा होगा, लेकिन केवल उस क्षण के बीच में जब वो सूरज के प्रकाश के संपर्क में आई, तब तक तो वो अस्तित्व में थी, क्योंकि वो चमक उठी, लेकिन जैसे ही वो रेत में गिरी और क्या हो गई, नश्वर हो गई, उसका अस्तित्व क्या हो गया, समाप्त हो गया। यानी अकेले उछलकर बाहर आई, भले ही निकली अकेले, लेकिन जब तक वो चमकी उस सूरज की आग से, रोशनी से, उस वक्त तक तो अस्तित्व था जब तक सागर में थी, पर जैसे ही निकल के और रेत में गिरी और उस बूंद का अस्तित्व ही समाप्त हो गया। तो यहाँ कवि यही कहना चाहते हैं। आगे हम देखेंगे कि ये क्या कहना चाह रहे हैं। तो देखिए, मैंने देखा एक बूंद, इस कविता का सार पढ़ेंगे हम। अभी तक आपने कुछ नहीं लिखा, अब जो मैं बताऊंगी, अब बताऊंगी क्या लिखना है। देखिए, मैंने देखा एक बूंद कविता में कवि ने जीवन के क्षण के महत्व को दर्शाया। इस लाइन को अपनी कॉपी में लिख लीजिए कि मैंने देखा एक बूंद में क्या भाव है, क्या कहा है, तो कवि ने जीवन में क्षण के महत्व को दर्शाया है। यही इस कविता का सार है। इस कविता में सागर और बूंद समष्टि और व्यष्टि के प्रतीक है। देखो, सागर किसका प्रतीक है? समष्टि का। लिख लेना कॉपी में। सागर तो है समष्टि, क्या है, जो ज़्यादा है वो समष्टि है और व्यष्टि एक अकेला इंसान होता है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए व्यष्टि का मतलब एक, समष्टि का मतलब बहुत सारा। तो सागर अपनी कॉपी में लिखिए समष्टि का प्रतीक, और जो बूंद है उसको लिखिए व्यष्टि का प्रतीक। ठीक है, सागर समष्टि, बूंद व्यष्टि। कवि देखता है कि बूंद क्षण भर, क्या देखता है कवि? देखता है कि बूंद क्षण भर के लिए ढलते सूरज की आग से रंग जाती है। क्षण भर का यह दृश्य देखकर कवि को एक दार्शनिक तत्व भी दिखने लग जाता है। भारतीय दर्शन में यह माना गया कि आत्मा परमात्मा से बिछड़कर उसमें पुनः मिल जाने के लिए छटपटा पटाती रहती है। भाई हम कहाँ से आए? परमात्मा से, और वापस विलीन कहाँ होंगे? उसी में होंगे। उसी प्रकार बूंद भी सदैव इस बात के लिए प्रयासरत रहती है कि वह पुनः सागर में समा जाए। कवि ने यह संदेश दिया भी, संदेश भी दिया कि जीवन की सार्थकता इसी में है कि वह छोटा होते हुए भी विशेषताओं से भरा है। पहली लाइन मैंने आपको लिखवाई थी कि इस कविता का भाव क्या है, क्षण का महत्व प्रतिपादित किया है, और ये परीक्षा में पूछा भी गया है कि एक बूंद के माध्यम से क्या है, क्षण का महत्व प्रतिपादित किया गया। ये 2016 के पेपर में पूछा गया है आरपीएससी सेकंड ग्रेड में।
अगली लाइन लिखिए दूसरी कि कवि ने इस कविता में संदेश दिया है कि जीवन की सार्थकता इसी में है कि वह छोटा होते हुए भी विशेषताओं से भरा है। दूसरी लाइन है। अब देखिए इसके शब्दार्थ। कुछ शब्दार्थ तो ये दीप अकेला के हैं जो ऊपर हमने पढ़े थे, उसके कुछ बाकी रह गए हैं। दीप अकेला, उसी के कुछ शब्दार्थ बाकी है, ये दो चार बाकी नीचे है। मैंने मैंने देखा एक बूंद के। अमृत पूतपय यानी अमृत रूपी पवित्र दूध के बारे में कहा गया। कुत्सा, कुत्सा का मतलब यहाँ निंदा से भी है, घृणा से भी है। उल्लंब बाहु, उठी हुई बाहों वाला, हम दोनों हाथ फैलाते हैं ना, दोनों हाथों को ऐसे फैला के उठी हुई बाहों वाला। मोना, मोना यानी टोकरा और पिटारा भी कहा गया है यहाँ पर इस कविता के अनुसार, है ना। अब मैंने देखा हो एक बूंद के शब्दार्थ देखते हैं। विराट यानी बहुत बड़ा, या यहाँ पर हम ब्रह्म से भी ले सकते हैं। उन्मोचन, उन्मोचन का मतलब है मुक्त करना, ढीला करना। नश्वरता, नाशशीलता या मिट जाना, ठीक है। तो ये हमारा पाठ तीन हो चुका है, अज्ञेय जी द्वारा रचित है ये पाठ तीन। और इस पाठ तीन में हमने दो कविताएं देखी हैं। कौन कौन सी? एक तो हमने देखी है दीप अकेला और एक हमने देखी मैंने देखा एक बूंद। और मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ, आप एक लाइन और लिख लीजिए कि यह दीप अकेला कविता जो है ये अज्ञेय के बावरा अहेरी से ली गई है। किससे ली गई है? बावरा अहेरी। इनकी एक रचना है बावरा अहेरी, उसी में से यह दीप अकेला कविता को लिया गया है। या इसमें भी नहीं बताया और आपकी कक्षा बारह की अंतरा में भी इस चीज़ को नहीं बताया है, पर यह दीप अकेला जो ली गई है अज्ञेय की रचना बावरा अहेरी, ये ऐसे लिखना है, बावरा अहेरी से दीप अकेला ली गई है। ये मुझे इसीलिए याद है क्योंकि मैंने बच्चों को स्कूल में पढ़ाया था तो वहाँ मैंने और देखा है इसे। तो बावरा अहेरी से लिया गया कौन सी कविता? दीप अकेला, केवल दीप अकेला ली गई है, ठीक है। दीप अकेला बावरा अहेरी रचना से लिया गया है अज्ञेय की, ठीक है ना। तो ये हमारा तीसरा पार्ट हो गया है और नोट्स मैंने आपको बता दिए कैसे लिखने हैं, कितने लिखने हैं। तो आप ये नोट्स बराबर मेरे साथ उतारते जाइएगा, बनाते जाइएगा और ये नोट्स आपके बहुत काम आएंगे। तो कल हम इसका चौथा अध्याय पढ़ेंगे और हमारा चौथा चैप्टर होगा केदारनाथ सिंह कक्षा बारह के अंतरा का। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।